अज 19 तारीक है नहीं कि अम आने नहीं देंगे आने नहीं देंगे तुमारा बाप भी है मैंने रखता है असलाम उलेकम दोस्तों बीजेपी के मेले राजा सिंग ने भी एखलान किया था कि 19 फेबरोरी को राजा सिंग प्रोग्राम होगा मीरा रोड के उपर और 19 तारीक के दिन ही वारिस पठान ने भी एखलान कर दिया था कि वो भी मीरा रोड आ जाएंगे अल्रेडी वारिस पठान को इससे मतालिख नोटिस दी गई थी जैसे ही आज वारिस पठान मीरा रोड के खरीब पहुंचे उन्हें डिटेन कर लिया गया वही दूसरे जाने BJP के ML राजा सिंग का भी मीरा रोड का जो 19 फेवरोरी का प्लान है वो भी चेंज हो चुका है और दोनों पोलिटिकल लीडर्स ने अपने पेजस के उपर इससे मतालिख वीडियोस पोस्ट किये क्या कहना है इन लोगं का यहां पर आप सुन सकते हैं हम आने नहीं देंगे आने नहीं देंगे तुमारा बाप भी हमेने रखता आने से और 25 तरीके दिन आऊंगा कारिकरम करूंगा हमारा उद्देश नहीं है कि भड़काओ वाशन देना लेकिन हमें मजबूर मत करो कि हम कोई गलत बोले तो कारिकरम को होने दे और पोलिस से न पाँज बजे मीरा और अट पर कारिक्रम होगा किसी भी हालत में कारिक्रम होगा कोई रोक नहीं सकेगा निवेदन है सबकार से साथ दे मैंने आट दिन पहले कहा था कि मैं 19 फर्वरी के दिन मेरा रोड आऊंगा पुलिस कमिशनर सापको मिलूंगा एक निवेदन दूँगा निवेदन ये के भाई मेरा रोड में जो इतने बीजेपी के नेता भार भार से आये बढ़काओ वाशन दिये जिसका अंजाम आप हमने स सबने देखा एकने गिस तरह से बेग्भणा बेकसूर कुछ मुसल्मान हों की दुवां ओको चला दिया गया तो हमने का मिलें 2021 कि तरफ से आया 149 का अया मेरा भैंदर की तरफ साइं 149 मुझे 144 का मुझे 144 का नूटीज दिया जा रहा है मुझे 153 लगाया जा रहा है और इतना ही जब मैं यहां से जा रहा हूँ आपर तो ऐसा लगा कि मुझे तो दैसर चेक नाकें पर पूछते ही कि पूरा जैसा कोई बट बड़ा आतंग वा दिया रहा है पूरी तरह से पुलिस ही पुलिस खड़ी है अब मेरे कुछ लोग थे आप पर खड़े थे मुझे का करें आपको आगे रहे जाने जाए गा पुलिस दुआरा मैंने का क्यूं मैं इस देश का पकास सच्चा सेहरी हूं मैं एक्स MLO में लॉयर हूं में नैश्चनल स्पोक्सपरसन हूं मैं क्यों नहीं मिल सकता जाके जब बाज़ा पाके नेता आ पुलिस टेशन देशर में जाके बिटा दिया मेरे इतने सारे लोग मुझे मिलना था जिनकी दुखाने तूड़ गई है जल गई उनसे में मिलता हूं के दुख में शरीक होना था मुझे मगर बीजेपी का जो असल चेहरा है सामने आ गया कि किस तरह से बीजेपी पूरी के पूरी एंटी मुस्लिम पार्टी है उनके नेता जा सकते है बढ़काव भाशन दे सकते है बढ़काव बयान दे सकते मगर वारीज पठान नहीं जा सकता क्योंकि मुझे आवाज उठाता हूं उनकी तरफ से मैं लड़ता हूं ना मुझे जाने नहीं दिया तो हमने ठीक है उनको भी मताने तो अगर 25 तारिक को आये तो यकीन मान यह वारीज पठान फिर जाएगा कोई रोक नहीं सकता मुझे संविधान ने जितना अधिकार उनको दिया है ना उससे कहीं ज्यादा अधिकार मेरा है कानुन सब के लिए बराबार होना चाहिए ना उनको आने देंग भार के आ सकते में नहीं जा सकता बस यही बात है अभी बस छोड़के गए सब मुझे झाल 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 झाल